नमस्कार, मैं हूं राम प्रकाश राय। मुंबई में जो राजनीतिक विवाद शुरू हुआ था महाविकास अघाड़ी की सरकार को गिरने के साथ, वो विवाद अभी खत्म नहीं हुआ है। अभी Shakti Pradarshan बाकी है। Shakti Pradarshan का ये दिन चुना गया है दशहरे को। दरअसल लंबे समय से दशहरे मेले का आयोजन होता रहा है, जिसमें शस्त्र पूजा और जो मेला लगता रहा है वो शिवसेना उसको कराती रही है। इस बार दशहरे मेले के आयोजन के लिए जो दशहरा मैदान है मुंबई का, उसमें किसी भी गुट को जो इजाज़त नहीं मिली है। Uddhav Thackeray के गुट को और Eknath shinde गुट को अलग-अलग मैदान इसके लिए अलॉट किए गए हैं। जो शिवसेना के दोनों गुट हैं उसमें से किसी को भी जो दशहरा मैदान है वहाँ पर वो दशहरे मेले का या शस्त्र पूजा का आयोजन अब वो नहीं कर पाएंगे। Uddhav Thackeray का जो गुट है उसको दादर के शिवाजी पार्क में जगह मिली है, वहाँ इजाज़त मिली है चार दिन का कार्यक्रम करने की। वहीं जो शिंदे का गुट है उसको बांद्रा कुर्ला के कॉम्प्लेक्स में एमएमआरडी का जो ग्राउंड है वहाँ पर उनको इजाज़त दी गई है। हालांकि अब जितनी ज़्यादा जद्दोजहद इजाज़त को लेकर के थी, उससे ज़्यादा संघर्ष दोनों गुटों की तरफ से भीड़ जुटाने के लिए किया जा रहा है। क्योंकि आने वाले समय में मुंबई नगर पालिका के चुनाव होने हैं। चुनाव के पहले दोनों ही गुटों के पास ये बड़ा मौका है कि वो भीड़ के जरिए ये दिखा पाएँ कि कौन ज़्यादा ताकतवर है। ऐसे में चूँकि शिवसेना को भी मूल मूल शिवसेना के लिए लड़ाई ऑलरेडी कोर्ट में पेंडिंग है, उसका मामला कोर्ट में चल रहा है, अदालत में है वो। अब इनके सामने ये भी एक बड़ा मौका है जब ये भीड़ जुटाएंगे और अपनी बात रखेंगे और अपने को असली शिवसेना साबित करने की कोशिश करेंगे। दोनों गुट इसके लिए लगातार प्रयास कर रहे हैं। Uddhav Thackeray का जो गुट है उसमें जो शिवाजी पार्क है उसकी करीब डेढ़ लाख की क्षमता है। ये कहा जा रहा है कि चार दिन की इजाज़त मिली है और उनके जो तमाम महिला संगठन से लेकर के और दूसरे धड़े हैं उनको जिम्मेदारी दी गई है कि वहाँ पर कैसे भीड़ जुटे और साथ ही साथ कैसे वहाँ तक लोग पहुँचें, क्या व्यवस्थाएं हों, इस पर लगातार चिंतन मनन हो रहा है। इसके अलावा शिवसेना की जो Uddhav Thackeray का गुट है उसमें महिलाओं और बच्चों पर फोकस करने की बात भी निकल करके सामने आई है। वहीं Eknath shinde के गुट की जो तैयारियां हैं वो करीब तीन लाख लोगों को वहां पर लाने की बात कर रहे हैं कि तीन लाख लोगों की व्यवस्था की जा रही है। तीन लाख लोगों के हिसाब से वहाँ पर चारों तरफ पार्किंग, चार पार्किंग दी गई है। इसके अलावा बसों की व्यवस्थाएं हैं, ट्रेनों की व्यवस्थाएं हैं, तमाम इस तरीके की व्यवस्था दोनों गुटों के द्वारा की जा रही है भीड़ जुटाने के लिए। ये जो भीड़ है दरअसल वो जुटाना ज़रूरी इसलिए हो गया है कि ये भीड़ जो सरकार गिराने की लड़ाई के साथ शुरुआत हुई, उस लड़ाई के लिए, उस लड़ाई में खुद के शक्ति के प्रदर्शन के लिए एक बड़ा जरिया, बड़ा माध्यम बनेगा। इस माध्यम की सबसे ज़्यादा उपयोगिता है आने वाले मुंबई के नगरपालिका के जो चुनाव होने हैं उसमें। इसके अलावा जो असली शिवसेना को लेकर के लड़ाई लगातार चल रही है, उसमें जो लोगों तक, भले ही वो फैसला कोर्ट में पेंडिंग हो, पर जो अहम फैसला जो लोगों के बीच में होना है उसके लिए टारगेट किया जा रहा है कि लोगों तक अपनी बात पहुंचाई जाए कि किस तरीके से हम असली शिवसेना हैं, जो चाहे वो Uddhav Thackeray का धड़ा हो या फिर Eknath shinde का धड़ा हो, वो अपने को असली शिवसेना साबित करने की कोशिश उस भीड़ के सहारे करेगा। साथ ही साथ Uddhav Thackeray के गुट द्वारा जो शिवाजी पार्क में आयोजन होगा वो चार दिन तक चलेगा। तो वहाँ पर जो है वो फ़िलहाल शस्त्र पूजा और मेले का भी प्राविधान रखा गया है। पर जो Eknath shinde के गुट के द्वारा जो आयोजन किया जा रहा है एमएमआरडी में, वहाँ पर अभी तक जो जानकारी आई है उसके हिसाब से कोई शस्त्र पूजन या मेले का आयोजन की बात नहीं कही जा रही है। केवल भीड़ जुटाने और ये सब सारी व्यवस्थाओं की बात लगातार हो रही है। अब चार दिन आयोजन शिवाजी पार्क में चलेगा, एमएमआरडी में आयोजन चलेगा, तो इन सारे आयोजनों को लेकर के दोनों धड़े जो है वो लगातार सक्रिय हैं, दोनों गुट धड़ों के लोग प्रयास कर रहे हैं। Eknath shinde का जो गुट है वो लगातार इस चीज़ का दावा कर रहा है कि बाला साहब ठाकरे के जो सिद्धांत हैं उसको भुला दिया गया है, पर अब ऐसा नहीं होगा। बाला साहब के सिद्धांतों को अब यहाँ पर अपनाने की बात की जाएगी, अपनाया जाएगा। तो कुल मिलाकर दोनों धड़ों के लिए ये Shakti Pradarshan का एक माध्यम बन गया है। Dussehre मेले का आयोजन जहाँ पर परंपरागत रूप से होता था वहाँ पर न होने के बाद भी ये दो, दोनों धड़ों के अलग अलग आयोजन Shakti Pradarshan के माध्यम बने हुए हैं और Shakti Pradarshan एक दूसरे को दिखाने के लिए किए जाएंगे। आपको याद दिला दें कि अभी कुछ समय पहले जब Eknath shinde गुट की बगावत के बाद शिवसेना के नेतृत्व में जो महाविकास अघाड़ी की सरकार थी Maharashtra में, वो गिर गई थी। फिर वहाँ भारतीय जनता पार्टी के सपोर्ट से Eknath shinde के गुट ने के विधायकों ने मिलकर के सरकार बनाई और Eknath shinde वहाँ पर मुख्यमंत्री बने। उधर मुख्यमंत्री बनने के बाद से लगातार कई सारे चीज़ों को लेकर के Eknath shinde और शिवसेना के बीच में विवाद होते रहे। कभी Eknath shinde ने ये बात कही कि Uddhav Thackeray की तरफ से उनको आमंत्रित किया गया है कि वो फिर से लौट आएँ, तो कभी दूसरी चीज़ों को फिर Dussehra मेले के लिए दोनों धड़े कोर्ट तक पहुंच गए थे, पर कोर्ट से वहाँ परंपरागत रूप से जहां आयोजन होता रहा है वहाँ के लिए इजाज़त नहीं दी गई। ऐसे में दोनों धड़ों के लिए बड़ा सवाल होगा कि इस भीड़ को कैसे मैनेज करेंगे और जो भीड़ का मैनेजमेंट होगा उसमें ये अपनी बात कितनी पहुंचा पाएंगे, ये आने वाले समय में पता चलेगा। बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।